नमस्कार आपके अपने यूटूब चैनल स्टेडि सर्जी में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम इस वीडियो के माध्यम से NCRT की महाभारत कथा के अंतरकत भीश्म प्रतिग्या को पढ़ेंगे कथा को पढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं अथवा अभी तक हमारे चैनल को ससक्राइब नहीं किया है तो क्रपया चैनल को ससक्राइब करें आईए शुरू करते हैं भीश्म प्रतिग्या तेजिस्वी पुत्र गोपाकर राजा सांतनु प्रफुलित मन से नगर को लोटे और देवब्रत राचुमार के पद को सुसोभित करने लगे चार वर्स और बीत गए एक दिन राजा सांतनु यमना तटकी ओर घूमने गए वहाँ अपसरासी सुन्दर एक तरुणी खड़ी दिखाई दी तरुणी का नाम सत्यवती था गंगा के वियोग के कारण राजा के मन में जो बिराग शाया हुआ था वह इस तरुणी को देखते ही बिलीन हो गया उस सुन्दरी को अपनी पत्नी बनाने की इच्छा उनके मन में बलवती हो उठी और उन्होंने सत्वती से प्रेम याचना की सत्वती बोली मेरे पिता मल्लाहों के सरदार हैं पहले उनकी अनुमती ले लीजिए फिर मैं आपकी पत्नी बनने को तयार हूँ राजा सांतनु ने जब अपनी इच्छा उन पर प्रगट की तो केवट राज ने कहा आपको मुझे एक बचन देना पड़ेगा राजा ने कहा जो मागोगे दूंगा यदि वह मेरे लिए अनुचित ना हो केवट राज बोले आपके बाद हस्तिनापूर के राज सिंगासन पर मेरी लड़की का पुत्र बैठेगा इस बाद का आप मुझे वचन दे सकते हैं केवट राज की सर्त राजा सांतनु को ना गवान गुजरी गंगासुत को छोड़कर अन्य किसी को राजगद्धी पर बैठाने की कलपना तक उनसे ना हो सकी निराश और उद्धिग्न मन से वह नकर की ओर लोट आए किसी से कुछ कह भी नहीं सकते पर चिंता उनके मन को कीडे की तरह कुतर कुतर कर खाने लगी देवब्रत ने देखा कि उसके पिता के मन में कोई न कोई ब्यथा समाई हुई है एक दिन उसने सांतनू से पूछा पिता जी संसार का कोई भी सुख ऐसा नहीं है जो आपको प्राप्त ना हो फिर भी इधर कुछ दिनों से आप दुखी दिखाई दे रहे हैं आपको किस बात की चिंता है यद्यपि सांतनू ने गोल मोल बाते बताई फिर भी कुशागर बुद्धी देवब्रत को बात समझने में देर ना लगी उन्होंने राजा के सार्थी से पूछ तांश करके उस दिन केवट राज से यमुना नदी के किनारे जो कुछ बाते हुई थी उसका पता लगा लिया पिता जी के मन की बैथा जानकर देवब्रत सीधे केवट राज के पास गए और उनसे कहा कि वह अपनी पुत्री सत्यवती का विवाह महाराज सांतनु से कर देवट राज ने वही सर्थ दोराई जो उन्होंने सांतनु के सामने रखी थी देवब्रत ने कहा यदि तुम्हारी आपत्ती का कारण यही है तो मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं राज का लोभ नहीं करूँगा सत्यवती का पुत्र ही मेरे पिता के बाद राजा बनेगा केवट राज इससे संतुष्ट नहीं हुए उन्होंने और दूर की सोची बोले आर्य पुत्र इस बात का मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपने वचन पर अटल रहेंगे किन्तु आपकी संतान से मैं वैसी आसा कैसे रख सकता हूँ आप जैसे वीर का पुत्र भी वीर ही होगा बहुत संभव है कि वह मेरे नाती से राज्य छीनने का प्रयत्न करेंगे इसके लिए आपके पास क्या उत्तर है केवट राज का यह प्रस्न अप्रत्यासित था उसे संतुष्ट करने का यही अर्थ हो सकता था कि देवब्रत अपने भविष्य का भी बलिदान कर दें किन्तु पित्रिभक्त देवब्रत इससे जराभी बिचलित नहीं हुए गंभीर स्वर से उन्होंने यह कहा मैं जीवन भर बिवाह नहीं करूंगा आजन्म ब्रह्मभचारी रहूंगा मेरे संतान ही नहीं होगी अब तो तुम संतुष्ट हो किसी को आसानाथी की तरुन ऐसी कठोर प्रतिज्या करेंगे देवब्रत ने भयंकर प्रतिज्या की थी इसलिए उस दिन से उनका नाम भीश्म पड़ गया केवट राज ने सानन्द अपनी पुत्री को देवब्रत के साथ विदा किया सत्यवती से राजा सांतनु के दो पुत्र हुए चित्रांगद और विचित्र वीर्या सांतनु के देहा वसान पर चित्रांगद हस्तिनापूर के सिंगासन पर वैठे और उनके युद्ध में मारे जाने पर विचित्रवीर राजा बने विचित्रवीर की दो राणिया थी अंबिका और अंबालिका अंबिका के पुत्र थे ध्रतराष्ट और अंबालिका के पुत्र पांडू ध्रतराष्ट के पुत्र कौरो कहलाए और पांडू के पांडू महात्मा भीश्म सांतनों के बाद से कुरू छेत्र युद्ध का अंत होने तक उस विशाल राजवन्स के सामान्य कुल नायक और पूज्य बने रहे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें सेयर करें तहता हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद